नमस्कार प्यारे बच्चों, चलिए शुरू करते हैं। आज सॉल्ट शुरू करना था हमें, ठीक है, सॉल्ट शुरू करना था, ओ सॉरी शुरू सॉल्ट शुरू कर चुके थे, ऑलमोस्ट आज ख़त्म करना है, ठीक है। तो ये मान के चलो आज मैं जो आपके सॉल्ट का सेक्शन है वो ख़त्म करा दूंगा और इसके नेक्स्ट क्लास में फिर हम एनसीईआरटी के क्वेश्चंस कवर करेंगे, ठीक है। और अगर कोई डाउट होता है तो मुझे बताना फिर। चलिए तो शुरू करते हैं आज का तीसरा तीसरा सॉल्ट, नाम है ब्लीचिंग पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर, हिंदी में विरंजक चूर्ण, ऐसे ही है ना, चूर्ण ऐसे लिखते हैं या ऐसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, है ना, विरंजक चूर्ण। अच्छा शुरू करते हैं बच्चों कि विरंजक चूर्ण होता क्या है, कैसे बनता है, ये सारी बातें। पहले तो आप ये बताओ कि ब्लीचिंग पाउडर होता क्या है, याद हो गया होगा अब तक तो, ठीक है। देखो आपको पता ही है जब ये शादियों का सीजन आता है तो ये बहुत बिकना शुरू हो जाता है। क्यों बिकता है बच्चों? आपको अच्छे से पता है कि भाई लड़के हो चाहे लड़कियों, कोई भी हो, ठीक है, आजकल तो सभी यूज करते हैं, ठीक है। तो आपने देखा होगा भाई वो ब्लीच अपने फेस पे लगवा लेते हैं, फिर उसके बाद वो उम्मीद करते हैं कि वो बहुत ज्यादा गोरे हो जाएंगे, ठीक है, या उनका भाई फेस बहुत ज्यादा ग्लो करेगा, ठीक है, हाँ बिल्कुल वो दिखेंगे भाई, बिल्कुल दीपिका पादुकोण जैसे दिखेंगे। तो भाई ऐसा भाई हमारे जो सोचना है वो सही है। हाँ जी बच्चों, तो हम क्या बता रहे थे कि भाई आपको पता है जैसे शादी वगैरह में लोग जाते हैं गोरे के होने की ख्वाहिश रख के कि हाँ भाई हम खूब सारा क्रीम पाउडर वगैरह लगाएंगे या गोरे होने के लिए कुछ ट्रीटमेंट करेंगे, तो उनमें से एक ट्रीटमेंट है भाई साहब ये ब्लीचिंग पाउडर। अब देखो ये आखिरकार कैसे बताता है, कैसे इसका यूज करने से हमें लग जाता है कि हम गोरे हो गए या हम बहुत ज्यादा ये। तो देखो बच्चों एक बात याद रखना, अगर मैं कह रहा हूं आप नॉर्मली आप नॉर्मली एक काम करना, आप अपना फेस धो लो, आप पहले एक फोटो क्लिक करो अपनी और अपना फेस धोने के बाद फोटो क्लिक करो, देखना फेस धोने के बाद आपके फेस फेस धोने के बाद जब आप फोटो क्लिक करोगे तो आपके फेस पे एक थोड़ा सा ग्लो रहेगा। वो रीजन क्या है बच्चों उसका? उसका रीजन ये है कि बच्चों आपके जो फेस आपने जब धोया तो पानी उस पर लगा और पानी में कौन है, ऑक्सीजन लेवल। तो जब ऑक्सीजन लेवल आपके फेस पे आया तो आपको भाई क्या थोड़ा सा फेस आपका ग्लो करने लगा। तो वही होता है ब्लीचिंग पाउडर। तो ब्लीचिंग पाउडर में क्या चीज होती है, उसके अंदर ऑक्सी लेवल बहुत होता है, मतलब ऑक्सीजन लेवल बहुत होता है, जिसकी वजह से वो आपके फेस में जितनी भी बेकार चीजें होती हैं उसे डस्ट के रूप में अलग कर देता है और आपके फेस पे एक ऑक्सीजन लेवल को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से हमारा फेस ग्लो करने लगता है। तो ये सारे कारण होते हैं ब्लीचिंग पाउडर को यूज करने के। लेकिन इसकी भी लिमिटेशंस होती हैं भाई कि कितना यूज करना चाहिए कितना नहीं यूज करना चाहिए, ठीक है। लेकिन हमें ये सब तो पढ़ना नहीं, हमें ये पढ़ना है कि आखिरकार ब्लीचिंग पाउडर बना कैसे। तो बच्चों देखो ब्लीचिंग पाउडर बनता है इससे C A O H twice और इसमें क्लोरीन गैस का भाई क्या किया जाता है, रिएक्ट कराया जाता है। आपको अच्छे से पता है C A O H twice कौन होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और इसको हम क्लोरीन गैस के साथ रिएक्ट कराएंगे तो बच्चों ये बन जाएगा C A O C L two plus H two O plus H two O, ये आ गया C A O C L two. यही होता है हमारा ब्लीचिंग पाउडर, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। क्या नाम है, Calcium oxychloride, calcium oxychloride. कोई दिक्कत बच्चों, कोई दिक्कत इसमें? ये इसका नाम है। क्या नाम है कि बच्चों C A O H twice को जब क्लोरीन गैस से रिएक्ट कराया जाएगा तो ये बनेगा C A O C L two calcium oxychloride, और प्लस में वही क्या बन जाएगा, वाटर। और जब आप इसका यूज करोगे तो भाई क्या होगा, आपको दिखेगा कि हाँ भाई फेस पे ऑक्सीजन लेवल बढ़ गया है। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से हम लोग इसको यूज करते हैं। और याद रखना हमेशा ये क्रिस्टल फॉर्म में होता है। किसमें होता है, ये क्रिस्टल फॉर्म में होता है, मतलब रवे के रूप में होता है, रवा रवा रूप में होता है, बिल्कुल दाने दाने होते हैं। अगर आप लोगों ने ब्लीचिंग पाउडर देखा होगा तो वो क्रीम जो होती है ना उसके साथ, वो क्रीम ब्लीचिंग पाउडर नहीं होती है, ठीक है। उसके साथ एक छोटे से डिब्बी देखी होगी आपने, उसके अंदर छोटे छोटे से दाने देखे होंगे, ठीक है। इसका प्रैक्टिकल होता है, आप जब आगे बड़ी क्लासेस में जाएंगे तो आप इसका प्रैक्टिकल भी देखेंगे, ठीक है। तो क्या होता है, वो छोटे छोटे दाने से होते हैं व्हाइट कलर के, तो वो होता है ब्लीचिंग पाउडर। फिर वो उसको क्रीम में मिला के उसको माइल्ड बनाया जाता है, ठीक है, यानी कि उसको कम रिएक्टिव किया जाता है और फिर अपने फेस वगैरह पे जो भी है अप्लाई किया जाता है। तो बच्चों यही होता है हमारा क्या, ब्लीचिंग पाउडर, ठीक है। अच्छा, अब ब्लीचिंग पाउडर आपको पता ही है कि कैसा होता है भाई। मैं आपको बता दूं कि ब्लीचिंग पाउडर जो होता है उसमें बड़ी तेज स्मेल आती है। ब्लीचिंग पाउडर में एक स्ट्रॉन्ग स्मेल आती है, वो किस चीज की होती है, कई बार पूछा गया है कि एक तेज गंध आती है, तेज गंध आती है ब्लीचिंग पाउडर में से, वो किस चीज की गंध आती है, तो वो आंसर है क्लोरीन की। ध्यान रखना, किसकी गंध है वो, क्लोरीन की। तो बच्चों ब्लीचिंग पाउडर से जो एक स्मेल आती है, तेज स्मेल, वो किसकी स्मेल होती है बच्चों, क्लोरीन की स्मेल होती है। किसकी स्मेल होती है, क्लोरीन की स्मेल होती है, ठीक है। और ये हमेशा भाई ठंडे पानी में डिसॉल्व होता है, इसकी मैं प्रॉपर्टी लिखवाऊंगा। ये हमेशा ठंडे पानी में देखना आप लोग, बड़ी जल्दी क्या हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब मान लो, अब मान लो जैसे मैं इसको मिटा देता हूँ, ठीक है, हाँ, अगर मान लो मैं ब्लीचिंग पाउडर को, अगर मान लो मैं ब्लीचिंग पाउडर को किसी एसिड से रिएक्शन करवा देता हूँ, किसी एसिड से रिएक्शन करवा देता हूँ, तो बताइए कि क्या बनेगा। तो बच्चों एक बात याद रखना, इसमें दो चीजें बनती हैं। एक तो बनता है C A S O four ठीक है। और दो चीजें, एक गैस निकलती है क्लोरीन की, और साथ में क्या बनता है भाई, साथ में बनता है वाटर, साथ में क्या बनता है, वाटर। ध्यान रखना, ये रिएक्शन याद रखना है कि अगर ब्लीचिंग पाउडर को किसी एसिड से रिएक्शन करवा दिया जाए तो भाई अपना सॉल्ट तो बनेगा ही। जैसे भाई क्या है, उसने अगर H two S O four है तो क्या बना, कैल्शियम सल्फेट। मान लो यहाँ पे एच सी एल होता तो कैल्शियम क्लोराइड भी बनता, और भाई कौन सी गैस निकलेगी, क्लोरीन गैस निकलेगी। कौन सी गैस निकलेगी, क्लोरीन गैस निकलेगी, और साथ में क्या निकलेगा, वाटर, और साथ में क्या बनेगा, वाटर। तो इस बात का ध्यान रखना बच्चों कि जब भी किसी ब्लीचिंग पाउडर को किससे रिएक्शन कराया जाएगा, एसिड से, तो भाई वो सॉल्ट के साथ साथ गैस कौन सी निकालेगा, क्लोरीन गैस निकालेगा। क्यों? क्योंकि ब्लीचिंग पाउडर में से जो स्मेल आती है वो किस चीज की आती है, क्लोरीन की। इसलिए रिएक्शन कराने के बाद भी जो गैस निकलेगी वो किस चीज की गैस निकलेगी, क्लोरीन की गैस निकलेगी। ठीक है बच्चों, फटाफट नोट डाउन करो, फिर इसके बारे में लिखते हैं। अच्छा एक बात और बता दूं, इसका दूसरा नाम ना क्लोराइड ऑफ लाइम भी है, chloride of lime, of lime, Hindi में चूने का क्लोराइड, चूने का क्लोराइड। ये एक बार पूछ लिया था बच्चों से तो वहां फिर दिक्कत हो गई थी बच्चों को, तो ध्यान रखना इसका एक नाम और है क्लोराइड ऑफ लाइम, चूने का क्लोराइड, इसका दूसरा नाम है। ठीक है, चलिए ये नोट कर लिया होगा आप लोगों ने, वीडियो पॉज करके नोट कर लो फटाफट। चलो नोट कर लिया होगा, नेक्स्ट करते हैं बच्चों। इसमें लिखो प्रॉपर्टीज ऑफ ब्लीचिंग पाउडर, विरंजक चूर्ण का, विरंजक चूर्ण का, विरंजक चूर्ण का गुणधर्म, प्रॉपर्टीज ऑफ ब्लीचिंग पाउडर, विरंजक चूर्ण का गुणधर्म। चल चलो करो बच्चों, लिखेंगे, पहले हिंदी वाले लिखवा रहा हूं, लिखो। यह एक सफेद चूर्ण है, यह एक सफेद चूर्ण है जिसमें से क्लोरीन की गंध आती है, जिसमें से क्लोरीन की गंध आती है। दूसरा दूसरा यह चूर्ण ठंडे पानी में, यह चूर्ण ठंडे पानी में घुलनशील है, ठंडे पानी में घुलनशील है। ठीक है भाई। तीसरा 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 यह चूर्ण अम्ल के साथ अभिक्रिया करके, यह चूर्ण अम्ल के साथ अभिक्रिया करके क्लोरीन गैस निकालते हैं। यह चूर्ण अम्ल के साथ अभिक्रिया करके क्लोरीन गैस निकालते हैं। इंग्लिश वाले लिखो, पहला property number first, property number first, It is a it is a white powder, it is a white crystalline powder, ऐसे लिखना, it is a white crystalline powder, crystalline powder which has a strong smell of chlorine, which has a strong smell of chlorine, which has a strong smell of chlorine. Second, second point, it is dissolved in cold water, it is dissolved in cold water, it is dissolved in cold water. Third, third point लिखिए, third point, it reacts with acid and produce chlorine gas, it reacts with acid and produce chlorine gas. ठीक है, अब अगर आपसे पूछ ले कहाँ कहाँ यूज होता है तो मैंने बता दिया, एनसीईआरटी से आपको पढ़ना है। पहला भाई फेस पे, ठीक है, फेस पे गोरे होने के लिए आप लिख सकते हो ये। दूसरा कहाँ, इंडस्ट्री में कपड़ों पे कलर करने के लिए, इस तरीके से दो यूज, दो तीन यूज पढ़ लेना, एनसीईआरटी में ये लिखा हुआ है। ठीक है बच्चों, एनसीईआरटी से पढ़ना है। अब नेक्स्ट टॉपिक है आपका plaster of Paris. Next topic है आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस। इस टॉपिक को बहुत अच्छे से समझना है, ये बड़ा प्यारा टॉपिक है, plaster of Paris. Plaster of Paris क्या है हिंदी में? भाई हिंदी में भी इसको कहते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म पी ओ पी, ठीक है, P O P, plaster of Paris. ठीक है जी। अब जरा बच्चों ध्यान से सुनना कि क्या चीज है, कैसे है, क्या पढ़ना है इसमें, ध्यान से देखो बच्चों। प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है C A S O four dot half H two O dot half H two O, ये होता है आपका P O P, plaster of Paris. ठीक है, लेकिन इसका नाम होता है calcium calcium sulphate. One by two के लिए हेमी लगा लो या सेमी लगा लो, बात एक ही है, हेमी सेमी में कुछ भी लगा सकते हो। और एच टू ओ को कहते हैं हाइड्रेट, क्या कहते हैं? हाइड्रेट। हिंदी में कैल्शियम कैल्शियम सल्फेट हेमी या सेमी हाइड्रेट, ठीक है जी, सेमी हाइड्रेट, ठीक है बच्चों। अब क्या होता है आपको मैं बता दूं, जो पीओपी होता है ना बच्चों वो पाउडर फॉर्म में होता है, और आपने देखा भी होगा पीओपी कि वो पाउडर फॉर्म में होता है। लेकिन क्या बच्चों हम लोग पीओपी का क्या पाउडर उठा के दीवार पे लगा देते हैं? ऐसा तो करते नहीं भाई। जो जो भी इनके ठेकेदार होते हैं या जो भी इनके वर्कर्स होते हैं वो कैसे करते हैं, इसको यूज कैसे करते हैं दीवारों पे बच्चों? वो देखा होगा आप लोगों ने, पहले उसको पानी में क्या करते हैं, मिलाते हैं। पानी में मिलाने के बाद उनके पास एक पेस्ट बन जाता है, अच्छा थिक पेस्ट बन जाता है। फिर उस थिक पेस्ट को उठा के दीवारों पे क्या किया जाता है, अप्लाई किया जाता है, और फिर हमारी दीवारें जो भी है अच्छी दिखने लग जाती हैं, ठीक है। तो होता क्या है, इसमें ना वाटर ऐड किया जाता है। कितना क्या ऐड किया जाता है, वाटर। और वाटर भी कोई ऐसा वैसा नहीं, देखो मेरी बात को ध्यान से सुनना, इस हाफ वाटर का मतलब क्या है? इस हाफ वाटर का मतलब ये है कि पीओपी के एक पार्टिकल में, पीओपी के एक कण में, पीओपी के एक पार्टिकल में हाफ वाटर है। पीओपी के एक पार्टिकल में कितना वाटर होता है, हाफ वाटर होता है। लेकिन पीओपी का एक पार्टिकल कितना पानी एब्जॉर्ब कर सकता है? पीओपी का एक पार्टिकल, एक कण कितना पानी एब्जॉर्ब करे कि वो क्या बन जाए, एक पेस्ट बन जाए। तो बच्चों याद रखना, पीओपी का एक particle maximum one and half water add कर सकता है अपने अंदर। अपने अंदर कितना एब्जॉर्ब कर सकता है, वन एंड हाफ। तो जब ये दोनों ऐड होंगे तो जल्दी से बताओ, ऐड होने के बाद क्या होगा, हाफ वाटर और डेढ़ water, one and half water यानी डेढ़ वाटर और हाफ वाटर, डेढ़ और आधा कितना होता है, दो। तो ये बन जाएगा C A S O four dot two H two O, ठीक है। हाफ पानी पहले से ही था और एक पार्टिकल मैक्सिमम डेढ़ पानी एब्जॉर्ब कर सकता है, तो इसलिए वो डेढ़ और आधा मिलके कितना बन जाएगा, दो। और ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका कैल्शियम सल्फेट, भाई दो है, डाईहाइड्रेट, डाईहाइड्रेट हिंदी में भी यही लिखेंगे, कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट, ठीक है। इसी का दूसरा नाम होता है बच्चों जिप्सम। क्या होता है, जिप्सम, जिप्सम। इसी का दूसरा नाम क्या होता है, जिप्सम। तो बच्चों पीओपी पाउडर फॉर्म में जब तक है वो वन बाय टू, और जब वाटर में मिल जाएगा तो वो टू एच टू ओ बन जाएगा, डाईहाइड्रेट बन जाएगा, जिसे हम क्या कहते हैं बच्चों, जिप्सम कहते हैं, ठीक है। ये कहाँ कहाँ यूज होता है, आपकी दीवारों पे, ठीक है। जब किसी के हाथ पैर टूट जाते हैं तो उसको प्लस्तर होता है, तो प्लस्तर में देखते हो वो कितना टाइट हो जाता है। तो टाइट जो है वो शुरुआत में वैसा ही रहता है बिल्कुल पाउडर फॉर्म में, लेकिन जब उसके ऊपर हल्का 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 वो पानी लगा देता है तो वो बिल्कुल सख्त हो जाता है। तो बच्चों ये पीओपी की एक खासियत है। क्या खासियत है कि जब तक वो पाउडर फॉर्म में है तब तक तो भाई वो बिल्कुल क्या अपना पाउडर है तो नॉर्मल सी बात है, लेकिन अगर उसमें वाटर ऐड हो गया और वाटर ऐड होने के बाद ये सूख गया, ड्राई हो गया, तो ये बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है, मजबूत हो जाता है, जिसे तोड़ना ज़्यादा आसान नहीं होता। तो इसलिए पीओपीओ को दीवार पे या भाई हमारे जो हाथ पर अगर भाई कहीं से फ्रैक्चर हो जाए, टूट जाए, तो उसको प्लास्टर करके बिल्कुल सीधे रखने में, ठीक है, जॉइंट रखने में ये मदद करता है, क्योंकि ये बहुत ही क्या हो जाता है सूखने के बाद मजबूत। लेकिन बच्चों ये ना एक रिवर्सिबल रिएक्शन है, मतलब कि हम वापस इससे इसको पा सकते हैं। कैसे, ठीक है, कैसे देखो, अगर मैं C A S O four dot two H two O को dot two H two O को हीट कर दूं, हीट कर दूं, गर्म कर दूं, लेकिन एक शर्त है, एक शर्त है क्या, गर्म जो हम करेंगे ना, जब भी गर्म करेंगे तो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से कम पे गर्म करेंगे, या केल्विन की अगर बात करूं तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन से कम पे गर्म करेंगे। क्यों? क्योंकि बच्चों एक बात बताओ, अगर मैं हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे गर्म करूंगा तो ये तो गर्म होके पूरा का पूरा पानी उड़ जाएगा। भाई अगर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे टेम्परेचर पहुंच गया गर्म करते वक्त तो पूरा का पूरा पानी उड़ जाएगा, और पूरा का पूरा पानी अगर उड़ गया तो ये क्या बच जाएगा, ये तो बच जाएगा सिर्फ सी एस ओ फोर। और बच्चों सिर्फ सी एस ओ फोर तो पीओपी होता नहीं, पीओपी कौन होता है कि सी एस ओ फोर के साथ हाफ वाटर भी बचे, ठीक है। तो हम इसके टेम्परेचर को, यानी कि हम क्या मतलब जो भी फैक्ट्रियों में ये उठाया जाता है कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट, उसे हंड्रेड से हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से कम या तीन सौ तिहत्तर केल्विन से कम पे गर्म किया जाता है। क्यों? ताकि इसमें से, ताकि जिप्सम में से उतना ही पानी निकल सके जितना जितने में वो क्या बन पाए, पीओपी बन पाए। तो जैसे ही इसको गर्म करोगे तो इसमें से सिर्फ और सिर्फ उतना ही पानी बाहर निकलेगा ताकि ये क्या वापस क्या बन सके, पीओपी बन सके। तो मतलब दो में से कितना पानी बाहर निकल जाएगा भाई, दो में से डेढ़ पानी बाहर निकाल दिया जाएगा और आधा पानी इसमें रहने देंगे ताकि ये वापस क्या बन सके, ये वापस पीओपी बन सके। तो इसलिए इसको हम रिवर्सिबल रिएक्शन भी कहते हैं, क्योंकि ये पीओपी से जिप्सम भी बन सकता है और जिप्सम से पीओपी भी बन सकता है। लेकिन शर्त क्या है कि भाई टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से या तीन सौ तिहत्तर केल्विन से कम होना चाहिए, क्योंकि अगर इससे ज़्यादा अगर इससे ज़्यादा टेम्परेचर पे हम करेंगे तो सारा पानी उड़ जाएगा, और सारा पानी अगर उड़ गया तो फिर ये पीओपी नहीं रहेगा। तो इस वजह से हम लोग इसे हंड्रेड डिग्री सेल्सियस या तीन सौ तिहत्तर केल्विन से कम पर गर्म करते हैं। तो जल्दी से नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए लिखेंगे जरा, चलो लिखो इसके बारे में, ये तो नोट कर लिया होगा आपने, ठीक है, लिखवाता हूं मैं इसके बारे में आप लोगों को, ठीक है। लिखिए अब सभी बच्चे लिखेंगे।
प्रॉपर्टी लिखेंगे, properties of plaster of Paris, properties of plaster of Paris, ठीक है। प्लास्टर ऑफ पेरिस के गुणधर्म, प्लास्टर ऑफ पेरिस के गुणधर्म। पहला लिखेंगे, हिंदी वाले लिखेंगे, यह एक सफेद चूर्ण है, यह एक सफेद चूर्ण है। दूसरा, जल में मिलाने पर, जल में मिलाने पर यह एक यह एक विशिष्ट प्रकार का विशिष्ट प्रकार के गुण को दिखाता है, गुण को दिखाता है जो कठोर पिंडों में बदल जाता है, जो कठोर पिंडों में बदल जाता है, कठोर पिंड को कठोर पिंड में बदल जाता है, ठीक है। इंग्लिश वाले देखो, properties of properties of P O P. हाँ जी, पहला, it is a white powder, it is a white powder. Second, it is a white powder. Second लिखेंगे, after adding in the water, after adding it in the water, it shows a special character, it shows a special character and transforms and transform in a solid, transform in a solid solid substance and transforms in the solid substance which is called gypsum, which is called gypsum, ठीक है। अब एक क्वेश्चन लिखो, क्वेश्चन लिखो, लिखो, जिप्सम से पीओपी बनाने पर, जिप्सम से पीओपी बनाने पर ताप अधिक क्यों नहीं बढ़ाना चाहिए? हाँ जी बच्चों, तो लिखो, जिप्सम से पीओपी बनाते समय उसका ताप अधिक, उसका जिप्सम से पीओपी बनाते समय, जिप्सम से पीओपी बनाते समय उसका ताप सौ डिग्री सेल्सियस से अधिक क्यों नहीं होना चाहिए? सौ डिग्री सेल्सियस से अधिक क्यों नहीं होना चाहिए?
चलिए तो आंसर लिखेंगे, आंसर लिखेंगे, आंसर लिखिए। क्योंकि जिप्सम में जिप्सम में जिप्सम में जल के दो अणु प्राप्त हो, जल के दो अणु होते हैं, जल के दो अणु होते हैं, और यदि और यदि और यदि उसे सौ डिग्री सेल्सियस से कम से अधिक पर गर्म किया जाएगा, और यदि उसे सौ डिग्री सेल्सियस से अधिक पर गर्म किया जाएगा तो उसके सभी जल जल के अणु तो उसके सभी जल के अणु सभी जल के अणु भाप बन जाएंगे, जो अपने पीओपी का गुण खो देगा, जो अपने पीओपी का गुण खो देगा। इसलिए जिप्सम को इसलिए जिप्सम को सौ डिग्री सेल्सियस से कम पर गर्म करना चाहिए ताकि पीओपी वाले गुण उसमें विद्यमान रहे, पीओपी वाले गुण उसमें विद्यमान रहे। इंग्लिश वाले लिखो, why why is gypsum why is gypsum not heated is not why is gypsum not heated more than hundred degree Celsius temperature, more than hundred degree Celsius temperature, more than hundred degree Celsius hundred degree Celsius temperature to form P O P, to form P O P. Answer लिखिए, आंसर लिखिए, लिखिए, लिखेंगे gypsum has two molecules of water, two molecules of water. If we heat if we heat it if we heat it more than hundred degree Celsius temperature, more than hundred degree Celsius temperature, then the whole water then the whole water is steamed out, is steamed out and and no P O P properties and no prop no P O P properties hold in it, hold in it. Therefore, therefore, therefore we have to we have to heat it, we have to heat it less than hundred degree Celsius temperature, heat it less than hundred degree Celsius temperature to form P O P, to form P O P। ठीक है, चलो ठीक है जी। अब क्या है, ये तो हमारा खत्म, सारे सॉल्ट खत्म। अच्छा, एक सॉल्ट और रह गया भाई, वो कराना है। ठीक है, इसकी प्रॉपर्टीज वगैरह आपको पता ही है। हाँ भाई, अगर आपसे पूछ ले कि कहाँ यूज होता है तो आपको पता है हड्डी फ्रैक्चर के टाइम पे भाई हमारे प्लास्टर में यूज किया जाता है, दीवारों पे यूज किया जाता है। ठीक है, तो इन सब कामों में इसको यूज करते हैं। अच्छा, अब हम लोग भाई एक नया सॉल्ट पढ़ने जा रहे हैं, एक नया सॉल्ट पढ़ने जा रहे हैं ये, और देख लो आज ये सॉल्ट मैं पूरी तरीके से क्या करने वाला हूँ, खत्म कराने वाला हूँ। तो जरा ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। आज ये चैप्टर खत्म, ठीक है, ये लास्ट टॉपिक है। अब इसके बाद फिर ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। इसके बाद हम लोग क्या शुरू करेंगे, इसके बाद हम लोग शुरू करेंगे भाई पहले एन सी ई आर टी के क्वेश्चंस करवाऊंगा पहले मैं, ठीक है, पहले इसके बाद मैं ना एन सी ई आर टी के क्वेश्चंस करवाऊंगा आपको, उसके बाद मैं आपको फिर शुरू करवाऊंगा सिक्स चैप्टर बायोलॉजी का, ठीक है। इसके बाद ना आपका सिक्स चैप्टर होगा बायोलॉजी का, ठीक है। सीक्वेंस वाइज चलेंगे, जैसे दो चैप्टर केमिस्ट्री के कर लिए, फिर दो चैप्टर हम बायो के करेंगे, फिर दो चैप्टर फिजिक्स के, इस तरीके से, ठीक। चलिए, तो अगला टॉपिक है सोडियम हाइड्रोक्साइड। आज का लास्ट टॉपिक और काफी लेंदी टॉपिक है और बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। चलिए, इसका formula N A O H, nick name caustic soda, nick name caustic soda, ध्यान रखना इसका दूसरा नाम क्या होता है, कॉस्टिक सोडा, ठीक है जी। तो देख लो sodium hydroxide N A O H, ठीक है, कॉस्टिक सोडा किस प्रकार से फॉर्म होता है। तो बच्चों फटाफट इसको नोट करो, फिर मैं आपको ना बताता हूं कि आखिरकार ये बनता कैसे है, आखिरकार ये बनता कैसे है। तो ये सारी बातें मैं आपको यहां पर बताऊंगा, ठीक है।
चलो बच्चों तो शुरू करते हैं, आखिरकार ये N A O H कैसे बनाया जाता है, ठीक है। तो इसकी प्रॉपर्टीज वगैरह जो है वो तो मैंने आपको बता ही दिया है, वो आपको बुक में से पढ़ लेनी है। अब ये सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता कैसे है वो देखो जरा फटाफट। देखो बच्चों थोड़ा सा टिपिकल होगा लेकिन समझने की कोशिश करना, बहुत अच्छी चीज है, ठीक है। और पांच नंबर में कई बार ये क्वेश्चन आया है। इसका नाम है, इसका नाम है chlor chlor alkali process, chlor alkali प्रक्रिया। ये पांच नंबर का टॉपिक कई बार आया हुआ है, तो कैसे करेंगे देखो जरा। मान लीजिए बच्चों आपके पास ये बीकर है, ठीक है, क्या है, बीकर है। और इस बीकर में ना बच्चों मैंने दो इलेक्ट्रोड जो है, इलेक्ट्रोड, इनको बोला जाता है इलेक्ट्रोड। क्या बोला जाता है, इलेक्ट्रोड, ठीक है। इसे मार्क कर देता हूं मैं, रुको अब मल्टीपल पेन यूज करता हूं, ठीक है। इसे बोला जाता है इलेक्ट्रोड, ठीक है, दोनों को, इन दोनों को इलेक्ट्रोड बोला जाता है, ठीक है। फिर इसके अंदर बच्चों हमने ना वाटर भर दिया, वाटर भर दिया, और इस वाटर के अंदर बच्चों हमने मिला दिया N A C L। क्या मिला दिया यार, ये रोज रोज गिर जाता है, N A C L, और था कौन इसके अंदर, वाटर, तो ये मैंने इसके अंदर मिला दिया, ठीक है बच्चों। ध्यान से देखना होगा क्या, अभी देखते चलना बस, ठीक। अब क्या हुआ, अब मैंने ना इसको बच्चों बैटरी से कनेक्ट किया, मैंने इसको बैटरी से कनेक्ट किया, कोई भी मान लो टू वोल्ट की बैटरी है, ठीक है। अच्छा अब इस इलेक्ट्रोड में, अब देखो ये N A C L plus water मैंने इसके अंदर मिला दिया। अब ये वाटर मिलने के बाद ना बच्चों पता है क्या, ये क्या बन गया, ये बन गया इलेक्ट्रोलाइट। क्या बन गया, इलेक्ट्रोलाइट, ये बन गया इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है जी, ये बन गया, जिसका दूसरा नाम होता है ब्राइन, जिसका दूसरा नाम क्या होता है, ब्राइन, ब्राइन नाम होता है इसका। क्या नाम होता है? ब्राइन। अच्छा, अब एक बात याद रखना, ये ब्राइन नाम जो है ना N A C L वाले का ही है, अगर इसके अलावा कुछ और मिल गया तो दूसरा नाम हो जाता है। अब ये मत कहना कि हाँ हर जगह यही नाम रहेगा, कहीं आप लोग हर जगह यही नाम चिपका दो, हर किसी का अलग अलग नाम होता है, ठीक है। अच्छा, अब मैंने क्या किया बच्चों, मैंने ये N A C L और वाटर एक साथ मिक्स किया, मतलब वाटर के अंदर मैंने नमक मिला दिया, N A C L मिला दिया, और मैंने इसके अंदर दो इलेक्ट्रोड मिला इलेक्ट्रोड खड़े कर दिए, और इसमें इलेक्ट हाँ दो इलेक्ट्रोड मैंने क्या भाई इसमें लटका दिए, तार से कनेक्ट कर दिया दो वोल्ट की बैटरी के साथ। ये दो वोल्ट की क्या है हमारे पास, बैटरी है, ठीक है, दो वोल्ट की बैटरी है हमारे पास, ठीक है बच्चों। अच्छा, इसके बाद क्या होने वाला है बच्चों, अब होगा क्या कि जब मैं इसको कनेक्ट करूंगा, जब मैं इसको कनेक्ट करूंगा तो ये एक बात ध्यान रखना कि इनमें से एक होगा एनोड और एक होगा कैथोड। मान लीजिए ये है एनोड, ये है एनोड, ठीक है, ये क्या है, एनोड। एनोड बोले तो क्या, या इसको एक काम करो, इधर वाले एनोड रख लो, ठीक है, और इस वाले को कैथोड रख लो, ठीक है। तो एनोड क्या है, एनोड भाई एनोड जो है वो एक, और कैथोड जो है वो क्या है, हाँ जी कैथोड। भाई एनोड जो है वो एक पॉजिटिव चार्ज का इलेक्ट्रोड है, यानी इस पे सारे पॉजिटिव चार्ज वाले चलेंगे। अच्छा, कैथोड कौन सा है, कैथोड है आपका नेगेटिव चार्ज वाले। कौन से चार्ज वाले, नेगेटिव चार्ज वाले। मेरी बात को ध्यान से सुनना, मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, ठीक है। आपका एनोड है भाई पॉजिटिव चार्ज वाला, और आपका कैथोड क्या है भाई, नेगेटिव चार्ज वाला, ठीक है। अच्छा, अब जैसे ही यहां से आप बैटरी यानी कि ऑन करते हो, ऑन करते हो तो इसमें इलेक्ट्रिसिटी जाना शुरू करेगी, बिजली जाना शुरू करेगी। अब जैसे ही बिजली इसके अंदर जाएगी ना, तो पता है क्या होगा, इनके अंदर रिएक्शन करना शुरू करेगा। इसके अंदर क्या करना शुरू करेगा, रिएक्शन करना शुरू करेगा। अब देखो ये N A C L है, ठीक है, N A C L है, ये H two है, ठीक है, इसके अंदर रिएक्शन करना शुरू करेगा। याद करो आ, मैंने डीकम्पोजिशन रिएक्शन में भी बताया था N A C L कैसे टूट रहा है, ठीक है। तो उसी तरीके से ये कि जैसे ही इसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी बच्चों जाएगी तो क्या होगा, देखो ये प्लस ये माइनस ये प्लस ये माइनस, मतलब क्या H two O को तो H O H लिख सकते हैं। अच्छा, अब होगा क्या, अगर मैं इसको H O H लिखता हूं तो देखो क्या होगा, यानी ये प्लस ये माइनस हुआ ना, तो इसका प्लस इसका माइनस, तो यानी Na का प्लस वन और O H का माइनस वन, तो ये इसके नीचे ये इसके नीचे क्या बनेगा, N A O H, ठीक है। अब क्या बना, तो अब अब क्या बना, ये प्लस ये माइनस, तो ये तो N A C L, ये तो H C L बन जाएगा। लेकिन बच्चों इलेक्ट्रिसिटी वाले में ऐसा नहीं होगा, इलेक्ट्रिसिटी वाले में ऐसा नहीं होगा। इलेक्ट्रिसिटी वाले में क्या होता है मैं बताता हूं आपको। जैसे ही जब ये इलेक्ट्रिसिटी इसमें जाएगी तो Na और O H मिलके तो बना देंगे N A O H। क्या बना देंगे, यहां पे बना देंगे N A O H। और याद रखना जो भी प्रोडक्ट बनेगा, जो भी प्रोडक्ट बनेगा वो हमेशा कैथोड के नीचे बनेगा, मतलब यहां पर ना ये इकट्ठा होने लग जाएंगे, यहां पे एक मड लाइक स्ट्रक्चर इकट्ठा होने लग जाएगा जिसका नाम होगा क्या, N A O H। क्या होगा, N A O H। ये हमेशा किसके नीचे इकट्ठा होगा, हमेशा कैथोड के नीचे इकट्ठा होगा। हमेशा किसके नीचे, कैथोड के नीचे, जो किससे मिलके बना है, N A C L से और एच टू ओ से। कब बना, जब मैंने यहां से इलेक्ट्रिसिटी ऑन की। जैसे ही मैंने इलेक्ट्रिसिटी ऑन की, इसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी आ गई, किसके अंदर, इलेक्ट्रोड के अंदर। इलेक्ट्रोड के अंदर जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी आई, ये ब्रेक होना शुरू हो गए। कौन, N A C L और एच टू ओ ब्रेक होना शुरू हो गए। और जब ये ब्रेक हुए तो पहला प्रोडक्ट इन्होंने क्या बनाया, पहला प्रोडक्ट इन्होंने बनाया N A O H। किसके नीचे बनाया, कैथोड के नीचे। अच्छा, अब बचा क्या, अब बच गया क्लोरीन और हाइड्रोजन, यानी एक बची क्लोरीन गैस और एक बची हाइड्रोजन गैस, क्योंकि यहाँ पे ना H और Cl मिलेंगे नहीं, ठीक है, मिलेंगे नहीं, क्योंकि इसको सॉल्ट अपना इसने बेस बना लिया है, क्योंकि सॉल्ट नहीं बनाया इसने बेस बनाया है। बेस बनाने की वजह से अब ये दोनों क्या करेंगे, गैस के रूप में बाहर निकलेंगे। कैसे, तो क्लोरीन और हाइड्रोजन, अब ये दोनों क्या करेंगे भाई, ये दोनों निकलेंगे बाहर, ये दोनों क्या निकलेंगे बाहर। अब मुझे एक बात बताना, मुझे एक सिंपल सी बात बताना, हाँ जी बच्चों, क्लोरीन का चार्ज होता है माइनस वन और हाइड्रोजन का चार्ज होता है क्या, प्लस वन। तो यानी कि ये नेगेटिव चार्ज हुआ, कौन, क्लोरीन, और हाइड्रोजन कैसा चार्ज हुआ, पॉजिटिव चार्ज हुआ। तो मुझे ये बताओ, हमेशा अट्रैक्शन कैसे चार्ज के बीच में होता है, अपोजिट चार्ज के बीच में। तो बस सिंपल सी बात है भाई, H plus का है तो कैथोड से बाहर निकलेगा हाइड्रोजन गैस। रीजन क्यों, क्योंकि हाइड्रोजन प्लस कैथोड माइनस, और अपोजिट चार्ज हमेशा एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। तो हाइड्रोजन जो गैस होगी, यहां पे जो भी हाइड्रोजन गैस बनेगी, जो भी हाइड्रोजन गैस बनेगी वो तो कैथोड से बाहर निकलेगी। क्यों, क्योंकि नेगेटिव पॉजिटिव को अट्रैक्ट करता है। और जो भी क्लोरीन गैस बनेगी, जो भी क्लोरीन गैस बनेगी वो क्लोरीन गैस कहां से बाहर निकलेगी भाई, वो क्लोरीन गैस भाई एनोड से बाहर निकलेगी, एनोड से बाहर निकलेगी क्लोरीन गैस। क्यों, क्योंकि बच्चों क्लोरीन का चार्ज कैसा होता है, नेगेटिव, और एनोड कैसा है, पॉजिटिव, और अपोजिट चार्ज हमेशा एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट। तो क्लोरीन गैस कहां से बाहर निकल जाएगी भाई, क्लोरीन गैस एनोड से बाहर निकल जाएगी। और लास्ट में हमारे पास देखो क्या क्या चीज बनी, N A C L और एच टू ओ को हमने मिलाया तो N A O H हमें कैथोड के नीचे मिला और दो गैस बाहर निकली, हाइड्रोजन कैथोड से और क्लोरीन एनोड से। क्यों, क्योंकि hydrogen positive charge, cathode negative charge, attract, anode positive charge, chlorine negative charge, attract. ठीक है, तो क्योंकि क्योंकि इस पूरे प्रोसेस में हम लोगों ने क्या क्या बनाया, हम लोगों ने एक बनाया बेस, एक तो हमने बनाया क्या, बेस, क्योंकि N A O H कौन होता है, बेस होता है, बेस बनाया, और गैस कौन सी निकाली, क्लोरीन गैस निकाली। कौन सी गैस निकाली, क्लोरीन गैस निकाली। इसी वजह से इस प्रोसेस का नाम क्या पड़ा, इस प्रोसेस का नाम पड़ा, क्या पड़ा भाई, क्लोर। क्लोर क्यों, क्योंकि क्लोरीन गैस निकली। और एल्कली, एल्कली का मतलब क्या होता है, बेसिक नेचर। क्या होता है, बेसिक नेचर। इसी वजह से इसका नाम पड़ा क्लोर एल्कली प्रोसेस। इस क्या क्या नाम पड़ गया, क्लोर एल्कली प्रोसेस। तो प्यारे बच्चों, ये पांच नंबर का टॉपिक कई बार लिखने के लिए आया है, तो आपको मैंने ये पूरा प्रोसेस समझा दिया। लिखवाऊंगा मैं आपको नेक्स्ट क्लास में।
लिखवाऊंगा मैं आपको नेक्स्ट क्लास में। तो आपको मैंने ये पूरे अच्छा समझाया है, इसको कम से कम एक से दो बार, कम से कम दो से तीन बार आप देखो इसको, ठीक है। ये सारी बातें मैंने यहाँ पर इसीलिए समझाई है, एक एक पॉइंट, क्योंकि इसमें क्लोर मतलब क्लोरीन गैस निकली, एल्कली मतलब बेस बना, इसी वजह से इसका क्या नाम पड़ा, क्लोर एल्कली प्रोसेस। तो मैं सभी बच्चों से ये उम्मीद करता हूं कि अब तक ये अच्छे से सबने सबने समझ लिया होगा, और इसको दोबारा से आप लोग एक बार देखिए दो तीन बार। नेक्स्ट क्लास में इसमें लिखवाऊंगा भी मैं, और कुछ नई बातें भी बताऊंगा, और प्लस एनसीईआरटी के कुछ क्वेश्चन करवाऊंगा। तो इसको फटाफट नोट कर लीजिए, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। साइंस खत्म, साइंस में फिर दो चैप्टर हमारे केमिस्ट्री के खत्म हो जाएंगे, फिर हम बायो शुरू करेंगे, ठीक है जी। चलिए, तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं।